नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Suraj और cse lectures by Suraj में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम पढ़ेंगे multi level Queue Scheduling के बारे में। तो अभी तक जो हमने सीपीयू शेड्यूलिंग एल्गोरिथम पढ़े, उसमें क्या होता था, हम एक ही रेडी क्यू लेते थे। हमारा जो रेडी क्यू होता था, मतलब क्यू होता जो जिसमें बहुत सारे प्रोसेस पड़े होते थे, मैंने बताई थी ना आपको प्रोसेस स्टेट डायग्राम में एक रेडी स्टेट होता है, एक रन स्टेट होता है। तो हम एक ही रेडी क्यू लेते थे सारे सीपीयू शेड्यूलिंग एल्गोरिथम में, उसमें हमारे पास प्रोसेस पड़े होते थे, ठीक है, कुछ प्रोसेस पड़े होते थे, उनको एक एक करके हम सीपीयू के अंदर लाते थे, ओके, एक एक करके हम सीपीयू के अंदर लाते थे उन प्रोसेसेस को, ठीक है। ये हमारा था रेडी क्यू। तो उन सारे प्रोसेसेस को हम एक एक करके सीपीयू के अंदर ला ले, लाते थे। सारे प्रोसेस एक ही रेडी क्यू के अंदर पड़े होते थे। अब वो प्रोसेस अलग-अलग भी हो सकते हैं, कोई जैसे कोई सिस्टम प्रोसेस है, ठीक है, कोई इंटरेक्टिव प्रोसेस है, कोई बैच प्रोसेस है, अभी बताऊंगा ये क्या होते हैं, ठीक है। तो हमारे पास अलग-अलग टाइप के प्रोसेस होते थे, लेकिन उन सबको हम एक ही रेडी क्यू में रख के उनमें से सिलेक्ट करते थे, हम उनमें से प्रोसेस एक्सट्रैक्ट करते थे सीपीयू को देने के लिए, ठीक है। लेकिन multi level Queue Scheduling क्या कहता है कि नहीं, मैं एक, एक ही रेडी क्यू में नहीं रख सकते आप सारे प्रोसेस को, उसके लिए आपके पास अलग-अलग क्यू होने चाहिए। जैसे अगर कोई सिस्टम का प्रोसेस है, ठीक है, मान लीजिए पी वन सिस्टम का प्रोसेस है, P two, P two interactive process है, पी थ्री बैच प्रोसेस है, तो सारे अलग-अलग प्रोसेस हैं, आप एक रेडी, एक ही रेडी क्यू में उनको नहीं रख सकते, सबके लिए अलग-अलग रेडी क्यू होगा। जैसे कोई सिस्टम का प्रोसेस है, ठीक है, सिस्टम का प्रोसेस है, मतलब कोई जैसे इंटरप्ट आ गया आपका, लिख देता हूँ मैं यहाँ पे, जैसे कोई आपका इंटरप्ट आ गया, ठीक है, तो वो सिस्टम का प्रोसेस है। ये जो आपका इंटरप्ट है सबसे पहले हैंडल होगा, क्यों? क्योंकि इसकी सबसे हाई, सबसे हाईएस्ट प्रायोरिटी है, ठीक है। और जो आपके सिस्टम प्रोसेस होते हैं उनकी सबसे हाईएस्ट प्रायोरिटी होती है, इंटरैक्टिव प्रोसेस की मीडियम होती है, और जो बैच प्रोसेस है उनकी लो होती है। अब जैसे कोई इंटरप्ट आ गया, वो सिस्टम प्रोसेस है, तो जो ये इनमें से एग्जीक्यूट हो रहे थे ना, इंटरैक्टिव एंड बैच में से जो सीपीयू में थे, उन सबसे, उन सबको सीपीयू से बाहर निकाल दिया जाएगा और किसे एग्जीक्यूट किया जाएगा, इंटरप्ट वाले को। पहले स-, जो आपका सीपीयू है वो इंटरप्ट हैंडल करेगा, बाद में इन प्रोसेस को एग्जीक्यूट करेगा, ठीक है। तो पहले सीपीयू क्या करेगा, इन इसको इंटरप्ट को हैंडल करेगा, बाद में इन जो प्रोसेस हैं ये इंटरैक्टिव एंड बैच इनको एग्जीक्यूट करेगा। तो सबसे हाईएस्ट प्रायोरिटी इसी को दी गई है, सिस्टम प्रोसेस को, जो भी सिस्टम से रिलेटेड प्रोसेस है उनको। अब इंटरैक्टिव प्रोसेस क्या होता है आपका, जैसे कोई आप मूवी देख रहे हैं, वीएलसी ओपन कर रखा है, या कोई प्रोग्रामिंग कर रहे हैं, जो भी मतलब किसी भी एप्लीकेशन से डायरेक्ट इंटरेक्ट कर रहे हैं ना, वो होता है इंटरैक्टिव प्रोसेस, ठीक है। तो उनको मीडियम प्रायोरिटी दी गई है, मीडियम प्रायोरिटी दी गई है, ठीक है।
एंड जो लोएस्ट प्रायोरिटी है बैच प्रोसेस को दी गई है। मतलब हाँ हम बैच प्रोसेस में क्या करते हैं, लोएस्ट प्रायोरिटी दी गई है, मल्टीपल प्रोसेस हम सिस्टम को दे देते हैं, ठीक है, मल्टीपल प्रोसेस दे देते हैं हम सिस्टम को, एंड सिस्टम उन्हें बैकग्राउंड में अपने आप रन करते रहता है, अपने आप एग्जीक्यूट करते रहता है, वो होते हैं बैच प्रोसेसेस आपके। तो इन सबको इनके कैटेगरी के हिसाब से प्रायोरिटी दी गई है, सिस्टम को हाईएस्ट, इंटरेक्टिव को मीडियम एंड लोएस्ट को मतलब बैच को लोएस्ट प्रायोरिटी दी गई है, ठीक है। और हर एक के पास क्या होगा, अपना रेडी क्यू होगा, हर एक हर एक उसके पास प्रोसेसेस के पास, हर एक उनके पास, जैसे सिस्टम प्रोसेस है इसके आप पास अपना रेडी क्यू होगा, इंटरेक्टिव प्रोसेस है इसके पास अपना रेडी क्यू होगा, एंड बैच प्रोसेसेस है इनके पास अपना रेडी क्यू होगा। हम एक रेडी क्यू में ना रख के सबको अलग अलग रेडी क्यू में रखेंगे, ठीक है। और सबकी अपनी अपनी एल्गोरिथम होगी, जैसे जो आपका सिस्टम प्रोसेस है वो आपकी राउंड रॉबिन एल्गोरिथम यूज़ करेगा, ठीक है, कि मतलब बहुत सारे जैसे P1 है, P2 है, P3 system process है, तीन सिस्टम प्रोसेस है, तो राउंड रॉबिन एल्गोरिथम लगाएंगे, एक एक टाइम टाइम क्वांटम सबको देंगे, ठीक है, या जो जो टाइम क्वांटम या टाइम स्लाइस है वो देंगे। इंटरेक्टिव प्रोसेस आपका शॉर्टेस्ट जॉब फर्स्ट लगाएगा कि जो सबसे छोटा प्रोसेस है उसे पहले एग्जीक्यूट कर देते हैं, और बैच प्रोसेसेस आपका फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व लगाएगा, ठीक है, कि जो पहले आई है उसे पहले एग्जीक्यूट करेंगे, ठीक है। हर सबकी अपनी अपनी अलग एल्गोरिथम होगी, कहने का मतलब ये है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है यहाँ पे, प्रॉब्लम ये है कि अगर मेरे पास मोर सिस्टम प्रोसेस हैं, एक मतलब बहुत सारे सिस्टम प्रोसेस प्रोसेसेस हैं, तो क्या होगा यहाँ पे बैच की इंटरेक्टिव की टर्न ही नहीं आएगी, ठीक है। ज़्यादा सिस्टम प्रोसेस है मेरे पास तो इधर इंटरेक्टिव और बैच की टर्न ही नहीं आएगी, ठीक है, टर्न आ ही नहीं पाएगी क्योंकि वही सिस्टम प्रोसेस ही एग्जीक्यूट करते रहेगा। तो यहाँ पे स्टारवेशन की प्रॉब्लम आएगी, ठीक है। जो लोअर प्रायोरिटी के प्रोसेस हैं, जो लोएस्ट प्रायोरिटी के प्रोसेस हैं, ठीक है, वो वेट ही करते रहेंगे, ठीक है। तो इसको रिमूव करने के लिए क्या किया था, इसको रिमूव करने के लिए हमने एक मल्टी लेवल फीडबैक क्यू को यूज़ करते हैं, ठीक है। क्या करते हैं, multi level multi level feedback queue को यूज़ करते हैं, ठीक है, जो कि इसका नेक्स्ट वर्जन है। हम अपनी अगली वीडियो में ये बात करेंगे कि मल्टी लेवल फीडबैक क्यू क्या होता है, ठीक है। अभी के लिए इसमें इतना ही है, इसमें वैसे कोई न्यूमेरिकल क्वेश्चन नहीं आता, थ्योरी में ही पूछेंगे आपसे ये, ठीक है।
एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से या गेट पॉइंट ऑफ व्यू से कोई न्यूमेरिकल क्वेश्चन नहीं आता। तो इसमें इतना ही है multi level Queue Scheduling में जितना मैंने आपको बताया। अगला हम देखेंगे multi level feedback queue क्या होता है, ठीक है, उसमें स्टारवेशन की प्रॉब्लम कैसे ख़त्म की गई थी। ओके, तब तक के लिए धन्यवाद। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। अब मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।